नमस्कार, देश देशांतर में आप सभी का स्वागत है। मैं हूँ निशा मिश्रा। आइए देख लेते हैं आज की मुख्य हेडलाइंस। स्कूलों में बैन हुआ हिजाब, कर्नाटक हाई कोर्ट ने सुनाया अहम फैसला। सीएए प्रदर्शनकारियों से वसूला गया जुर्माना वापस करने की तैयारी में योगी सरकार घर घर भेजेगी चेक। खालिस्तानियों के साथ केजरीवाल के संबंध की जाँच की मांग वाली पीआईएल खारिज। पीएम मोदी ने की द कश्मीर फाइल्स की तारीफ, कहा फिल्म में वो सच दिखाया गया है जिसे सालों तक दबाया गया था। इंस्पेक्शन के वक्त अनजाने में पाकिस्तान में गिरी भारत की मिसाइल, राज्यसभा में राजनाथ सिंह ने दिया जवाब। बाइडेन का बड़ा ऐलान, यूक्रेन के शरणार्थियों को पनाह भी देंगे और पैसा भी। आइए देख लेते हैं अब खबरें विस्तृत रूप में।
हिजाब विवाद पर मंगलवार को कर्नाटक हाई कोर्ट ने अहम फैसला सुनाते हुए स्कूलों में हिजाब पहनकर जाने पर रोक लगा दी है। कोर्ट ने साफ कहा है कि हिजाब पहनना इस्लाम की अनिवार्य प्रथा का हिस्सा नहीं है। छात्रों को शिक्षण संस्थानों में ड्रेस कोड का पालन हर हाल में करना होगा। बता दें कि कर्नाटक हाई कोर्ट में उडुपी की छात्राओं ने याचिका दायर कर स्कूलों में हिजाब पहनने की इजाजत देने की मांग की थी। हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश ऋतुराज अवस्थी की अध्यक्षता वाले तीन जजों के पीठ ने छात्राओं की याचिका को खारिज करते हुए कहा कि छात्र स्कूल ड्रेस पहनने से इनकार नहीं कर सकते। इस फैसले के बाद हाई कोर्ट के जज के आवास की सुरक्षा फिलहाल बढ़ा दी गई है। नागरिकता संशोधन कानून यानी सीएए के विरोध में हुई हिंसा के बाद प्रदेश सरकार ने उपद्रवियों से जुर्माना वसूल किया था। हालाँकि सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद कानपुर में वसूला गया जुर्माना वापस करने की कवायद शुरू हो चुकी है। कानपुर में 33 लोगों से तीन लाख सड़सठ हजार रुपए वसूले गए थे। बता दें कि सीएए और एनआरसी के विरोध में दिसंबर 2019 में कानपुर में कई जगह बवाल हुआ था। उपद्रवियों ने सरकारी संपत्ति को बड़े पैमाने पर नुकसान पहुंचाया था। बाबूपुरवा और बेकनगंज थाना क्षेत्र के रहने वाले 33 लोगों से जुर्माना वसूला गया था। सुप्रीम कोर्ट ने रिकवरी को गलत बताया था, जिसके बाद जुर्माना वापस करने का आदेश दिया गया। दिल्ली हाई कोर्ट ने मंगलवार को आम आदमी पार्टी और दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के खिलाफ उच्च स्तरीय जांच की मांग वाली एक जनहित याचिका पर विचार करने से इनकार कर दिया। याचिका में आरोप लगाया गया था कि उनके खालिस्तानी अलगाववादियों के साथ संबंध है। दिल्ली हाईकोर्ट के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश विपिन सांघी और न्यायमूर्ति नवीन चावला की खंडपीठ ने टिप्पणी की कि याचिका पूरी तरह से तुच्छ थी और याचिकाकर्ता के वकील से ऐसी याचिका दायर नहीं करने को कहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मंगलवार को हाल ही में रिलीज हुई फिल्म द कश्मीर फाइल्स की तारीफ की है। उन्होंने कहा कि ऐसी फिल्में कई बार बनाई जानी चाहिए। बीजेपी संसदीय दल की बैठक को संबोधित करते हुए पीएम नरेंद्र मोदी ने कहा कि फिल्म में वह सच दिखाया गया है जिसे कई सालों तक दबाया गया था। बीजेपी संसदीय दल की बैठक में पीएम मोदी ने फिल्म कश्मीर फाइल का जिक्र करते हुए इसके विरोधियों पर जमकर निशाना साधा।
अनजाने में पाकिस्तान में गिरी भारतीय मिसाइल के मामले में सरकार ने कड़ा रुख अपनाते हुए देश की मिसाइलों की जांच और देखभाल से जुड़े एसओपी की समीक्षा करने का आदेश दिया है। मंगलवार को रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने संसद को बताया कि सरकार ने इस घटना को बेहद गंभीरता से लेते हुए एक उच्च स्तरीय जांच के आदेश दिए हैं। संसद में दिए अपने बयान में रक्षा मंत्री ने कहा कि भले ही हमारे मिसाइल सिस्टम अत्यंत सुरक्षित और भरोसेमंद है, लेकिन अगर उसमें किसी तरह की कोई खामी पाई जाती है तो उसे तुरंत दूर किया जाएगा। राजनाथ सिंह ने कहा कि हम अपने वेपन सिस्टम की सेफ्टी और सिक्योरिटी को सर्वोच्च प्राथमिकता देते हैं। यूक्रेन और रूस के बीच जारी युद्ध का आज बीसवां दिन है। रूस के खिलाफ युद्ध की मार झेल रहे यूक्रेन को अब अमेरिका की तरफ से बड़ी राहत मिली है। अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन ने ऐलान किया है कि यूक्रेन को हथियार दिए जाएंगे। उन्होंने कहा कि यूक्रेन में मानवीय सहायता भी भेजी जाएगी और वहां के शरणार्थियों को अमेरिका में जगह दी जाएगी। इस बात की जानकारी उन्होंने ट्वीट करते हुए दी। उन्होंने कहा कि हम सुनिश्चित करेंगे कि यूक्रेन के पास हमलावर रूसी सेना से बचाव के लिए हथियार हो। हम यूक्रेनी लोगों की जान बचाने के लिए पैसा, भोजन और सहायता भेजेंगे। हम यूक्रेन के शरणार्थियों का खुले दिल से स्वागत करेंगे।
देश देशांतर में फिलहाल के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Bharatmitra Live. नमस्कार। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हाँ, सब्सक्राइब करना ना भूलें।